kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का kelanchal times में। मैं हूं आपके साथ मानसी त्यागी। रुक करते हैं इस वक्त की badikhabar पर। भारतीय cricket team ICC one day world cup के बाद पहले विदेशी दौरे पर मुकाबले के लिए तैयार है। टीम इंडिया साउथ अफ्रीका के साथ रविवार 10 दिसंबर से तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में खेलने उतरेगी। भारत के मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज रिंकू सिंह का मानना है कि दक्षिण अफ्रीका पिचों की अतिरिक्त रफ्तार और उछाल को देखते हुए अतिरिक्त प्रयास और अभ्यास की जरूरत होगी। Team India ICC one day world cup के बाद पहले विदेशी दौरे पर है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ भारत की तीनों हीट फॉर्मेट में सीरीज खेलनी है। तीन टी ट्वेंटी से दौरे की शुरुआत होगी, फिर इतने मैचों की वनडे सीरीज होगी। इस दौरे का अंत team India two test match के साथ करेगी। भारतीय टीम के पहले प्रैक्टिस सेशन के बाद दक्षिण अफ्रीका की पिच के बारे में रिंकू ने कहा, मैंने जब यहाँ बल्लेबाजी की तो भारतीय विकेटों की तुलना में अधिक उछाल लगा, रफ्तार अधिक है, लिहाजा तेज गेंदबाजी के खिलाफ अधिक अभ्यास करना होगा। भारतीय टीम दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ पहला टी ट्वेंटी मैच रविवार को यानी कि 10 दिसंबर को खेलेगी। रिंकू पांचवें या छठे नंबर पर बल्लेबाजी के लिए उतरेंगे। उन्होंने कहा कि मुख्य कोच राहुल द्रविड़ उन्हें स्वाभाविक खेल दिखाने के लिए कह रहे हैं। उन्होंने बीसीसीआई टीवी से कहा है कि पहले सत्र का मैंने बहुत मजा लिया क्योंकि मौसम अच्छा था। राहुल द्रविड़ सर के साथ खेलने का मौका मिलना सुखद एहसास था। उन्होंने मुझे कहा कि अपने अंदाज में बल्लेबाजी करता रहूं और खुद पर भरोसा बनाए रखूं। रिंकू ने आगे कहा कि 2013 से पांचवें छठे नंबर पर खेलते रहने से उन्हें भारत के लिए भी यह जिम्मेदारी निभाने का भरोसा मिला। उन्होंने कहा, मैं 2013 से उत्तर प्रदेश के लिए पांचवें या छठे नंबर पर खेल रहा हूं, लिहाजा मुझे इसकी आदत है। चार पांच विकेट गिरने के बाद इस क्रम पर खेलना कठिन होता है, लेकिन मुझे खुद पर भरोसा है। मैं जितना संयम के साथ खेलूंगा उतना ही अच्छा खेल सकूंगा।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।